दोस्तों, आज के समय में किसी भी सरकारी स्कीम या फिर योजना का पैसा अपने अकाउंट में लेने के लिए आपका आधार NPCI लिंक होना चाहिए। ऐसे में अगर आपका आधार NPCI लिंक नहीं है, गवर्नमेंट जब भी किसी सरकारी स्कीम या सब्सिडी वगैरह का पैसा डालेगी आपके अकाउंट तक नहीं पहुंच पाएगा, क्योंकि जब भी सरकार पैसा डालती है आधार नंबर के ज़रिए डालती है, ना कि अकाउंट नंबर से। तो आज की इस वीडियो में जानेंगे HDFC BANK में आधार सीडिंग को किस तरह से लिंक करते हैं। यहाँ पे मैं आपको लाइव प्रोसेस के साथ step by step complete video दिखाने वाला हूँ। और अभी तक आपने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साइड में बेल आइकन को दबा करके ऑल पे क्लिक कर लें। इसी तरह मैं आपके लिए बैंकिंग से रिलेटेड वीडियो लाता रहूँगा। तो टाइम को ना वेस्ट करते हुए फ्रेंड्स वीडियो को स्टार्ट करते हैं। HDFC BANK में आधार सीडिंग को लिंक करने के लिए आपको इस पेज पर आना होगा। इस पेज का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप वहां से जाके इस पेज पे विजिट हो सकते हो। इसके बाद आपको यहाँ पे स्क्रॉल डाउन करना होगा। यहाँ पे आप देख सकते हो आधार सीडिंग लिखा गया है। Seed Aadhaar with your HDFC bank account to receive DBT direct benefit transfer subsidy directly into your account only for valid fresh seeding. Friends, government की तरफ से किसी स्कीम या फिर योजना का पैसा अगर आता है तो डायरेक्ट आपके अकाउंट में ट्रांसफ़र होने वाला है। सब्सिडी वगैरह का भी पैसा यहाँ पर डायरेक्ट अकाउंट में ट्रांसफ़र किया जाएगा। यह तभी पॉसिबल है जब तक आपके अकाउंट के साथ आधार सीडिंग लिंक नहीं है। तो फ्रेंड्स, आधार सीडिंग को लिंक करने के लिए आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा सीड आधार, तो आपको सीड आधार पे क्लिक कर देना है। यहाँ पे आप देख सकते हो नेक्स्ट पेज ओपन हो गया है, कुछ पॉइंट्स दिया गया है, इसको आपको रीड कर लेना है। आपका एज 18 इयर्स प्लस होना चाहिए, इंडियन रेसिडेंट्स और सेविंग अकाउंट्स होना चाहिए, HDFC BANK में आईडी एंड एड्रेस प्रूफ का केवाईसी कंप्लीट होना चाहिए। आप जिस आधार नंबर को आधार सीडिंग के लिए लिंक कर रहे हो किसी और बैंक के साथ लिंक नहीं होना चाहिए, बिल्कुल फ्रेश होना चाहिए। अगर वह किसी और बैंक के साथ लिंक है तो सबसे पहले आप उसको डी लिंक कराइए, फिर आपको यहाँ पे आके आधार सीडिंग को लिंक करना है। और इसके बाद आपके आधार कार्ड के साथ आपका मोबाइल नंबर लिंक होना चाहिए। तो चलिए फ्रेंड्स, यहाँ पे हम लेट्स बिगिन पे क्लिक कर देते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हो नेक्स्ट पेज ओपन हो गया है। सबसे पहले आपको यहाँ पे अपना रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर इंटर कर देना है। आइडेंटिटी वेरिफिकेशन के लिए आप यहाँ पे अपना डेट ऑफ बर्थ इंटर कर सकते हो। पैन कार्ड नंबर है तो पैन कार्ड नंबर आप यहाँ पे दे सकते हो। कस्टमर आईडी नंबर है तो आप यहाँ पे अपना कस्टमर आईडी नंबर इंटर कर सकते हो। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे मैंने अपना डेट ऑफ बर्थ इंटर कर दिया है और इसके बाद आपको गेट ओटीपी पे क्लिक कर देना है। मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी आएगा तो ओटीपी आप यहाँ पे इंटर करेंगे। इसके बाद आपको यहाँ पे कंफर्म पे क्लिक कर देना है। तो मैंने यहाँ पे ओटीपी इंटर कर दिया। इसके बाद चलिए यहाँ पे मैं कंफर्म पे क्लिक कर देता हूँ। फ्रेंड्स, यहाँ पे आप देख सकते हो नेक्स्ट पेज ओपन हो गया है। कस्टमर आईडी का लास्ट फोर डिजिट आप यहाँ पे देख सकते हो। आधार नंबर का लास्ट फोर डिजिट आपको यहाँ पे देखने को मिलता है।
इसके बाद अकाउंट नंबर का लास्ट फोर डिजिट आप यहाँ पे देख सकते हो। इसके बाद चलिए यहाँ पे हम स्क्रॉल डाउन करते हैं और यहाँ पे लिखा गया है are you already receiving DBT direct benefit transfer subsidy in other bank. तो फ्रेंड्स अगर आप ऑलरेडी इसका बेनिफिट उठा रहे हो अदर बैंक से तो आपको यहाँ पे यस कर देना है, नहीं ले रहे हो तो आपको यहाँ पे नो को सेलेक्ट कर लेना है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे मैं नो को सेलेक्ट करूँगा और इसके बाद आपको यहाँ पे कंटिन्यू पे क्लिक कर देना है। इसके बाद आपको कंसेंट देना है। यहाँ पे कुछ टर्म एंड कंडीशंस लिखा गया है, इसको आपको रीड कर लेना है। हिंदी लैंग्वेज में करना चाहते हो तो आप इसको हिंदी लैंग्वेज में कर सकते हो। तो चलिए यहाँ पे मैं स्क्रॉल डाउन करता हूँ। यहाँ पे आपको तीन चेक बॉक्स देखने को मिलता है। इन तीनों चेक बॉक्स को आपको टिक कर देना है। इसके बाद आपको I agree पे क्लिक कर देना है और इसके बाद आपको आधार कंसर्न में एक पीडीएफ देखने को मिलता है। इस पीडीएफ को अगर आप रीड करना चाहते हो तो आप इसको रीड कर लीजिए और नेक्स्ट आपको यहाँ पे एग्री पे क्लिक कर देना है। इसके बाद आपके यहाँ पे ई के वाई सी करना होता है। ई के वाई सी के लिए आपको यहाँ पे दो ऑप्शन देखने को मिल जाता है, आधार नंबर और वर्चुअल आईडी। तो फ्रेंड्स यहाँ पे मैं आधार नंबर के थ्रू ई के वाई सी करूँगा। तो चलिए यहाँ पे मैं आधार नंबर को इंटर कर देता हूँ। आधार नंबर मैंने यहाँ पे इंटर कर दिया और इसके बाद आपको जनरेट ओटीपी पे क्लिक कर देना है। आपके आधार कार्ड के साथ जो मोबाइल नंबर लिंक है उस पर एक ओटीपी आएगा, तो ओटीपी आपके यहाँ पे इंटर कर देना है। ओटीपी मैंने यहाँ पे इंटर कर दिया और नेक्स्ट यहाँ पे वैलिडेट पे आपको क्लिक कर देना है। इसके बाद आपके सामने प्रीव्यू डिटेल्स आ जाता है। सबसे पहले आपका नेम देखने को मिल जाता है। इसके बाद कस्टमर आईडी का लास्ट फोर डिजिट और यहाँ पे आपका आधार नंबर का लास्ट फोर डिजिट देखने को मिलता है। और नेक्स्ट यहाँ पे आपको अकाउंट नंबर का लास्ट फोर डिजिट देखने को मिलता है। तो चलिए यहाँ पे मैं स्क्रॉल डाउन करता हूँ और इसके बाद आपको यहाँ पे कंफर्म पे क्लिक कर देना है। यहाँ पे आप देख सकते हो आधार सीडिंग का रिक्वेस्ट सक्सेसफुल सबमिट कर लिया गया है। थ्री वर्किंग डेज में अकाउंट के साथ आधार सीडिंग लिंक हो जाता है। आपको यहाँ पे सर्विस रिक्वेस्ट आईडी नंबर देखने को मिलता है, इसको आपको नोट करके रख लेना है, इन फ्यूचर आपको ये ट्रैक करने में काम आ सकता है। तो इस तरह से आप HDFC BANK में आधार सीडिंग को लिंक कर सकते हो। I hope आपको वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो कर दे लाइक और यह वीडियो आप अपने फ्रेंड्स और फैमिली के भी साथ शेयर करें। नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलेंगे फ्रेंड्स, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।